तो मुझे अपने गुंडों को परी कराने का गाम आसान हो गया, इसलिए जवालन नारू ने देखा कि भई ये जूरी सिस्टम चलेगी, तो जमिनदारी खतम हो जाएगी, और उन्हें हराल में जमिनदारी सिस्टम को बचाना था, इसलिए उन्होंने जूरी सिस्टम खतम कर तो उन्होंने नाणावटी के केस को एक्स्क्यूज बनाया, अखिकत में देखो तो नाणावटी के केस में, नाणावटी किस सेंस में इनोसंट था, कि उस समय जूरी ने ऐसा ने का कि ये इनोसंट है, जूरी ने ये सोचा कि इस आदमी को हम कहेंगे कि ये गिल्टी है, त कि नआवर्टी ने जो प्राइम किया था किसी आमन मी सुंपुक्छेओ तो हो कह खी किया कितनी सजा होनी चाहिए कि फाम्सीकी सजा नहीं होनी छाहिए क्या फ्रांदी अधिक नीक्ति अफसर द blessings कि करौणपती उस समय के कर्व Simmons के करौणपती आदी वक्ति के संतान यदि सेना में जाती हो भी नेवी ने. तीनों सेना में सबfont液ा कठी जिन्जिने भी के होती है महीनों तक नमें इसे प्धमीलें जो रहना पड़ता है समरिन के अंदर जहाज के अंदर तो इस आदमी को और शामने जो दूसरा case था अहुजा जो पिए उसका नाम हो वो एकदम कमीना आदमी था तो उस आदमी को मार दिया तो लोग बोलेंगे आच्छा क्या मार दिया मेरी और से एक गोली और चला देनी थी तो जो इस केस में आम आदमी ने जो डिसिशन लिया वो ठीक लिया कि फासी की सजा नहीं होनी च जूरी को यह ऑफ्शन ही नहीं दिया गया कि आप 5 साल की सजा दो, 7 साल की सजा दो, 10 साल की सजा दो फासी की सजा दो मैंने जूरी सिस्टम प्रपोस्ट किया उसमें सजा जूरी ताही करेंगे, जद ताही नहीं करेगा, क्योंकि जज जद इंतर रिश्वत को रोते हैं, वो उनके रिश्वतारों से उनके सांट गाट होती है, तो उस समय, इसलिए जो नौ लोग उस समय जूरी में थे, उन्हों तो बहुत जब ने बरी किया, तब वो अच्छा आद्मी था, और जान्या जूरी ने उसको परह किया, तो वो सब गलत आजमी हो गए, नेरू ने क्यों परी किया, क्योंकि वो आदमी बहुत सीनियर पोजिशन पर आ चुका था, वो बोलता कि तुम मेरे को फांसी की सज़ा पड़ा, और दूसरा वो पार्डम के हगदर भी क्यों हो था, कि इसे बोलते हैं कि आदमी आवेश में आकर यदी हत्या करता है किसी की, तो फांसी की सज़ा अधिकतर देशों में नहीं होती, फांसी की सज़ा कब होती है कि जब आदमी ठंडे कले जब कून जोंक जाते हैं और जूरी सिस्टम को मजबूत करनी की जड़ होती है कि जूरी के पास पावर होना चाहिए, कि पास साल की सज़ा, तीन साल की सज़ा, साथ साल की सज़ा, दस साल की सज़ा या फांसी की सज़ा, तो जूरी ने उसे पास साल की सज़ा दे दी होती, लेकिन जबालन नेरों का मोटीव क्या था, और सुप्रेम कोड के चजों का मोटीव क्या था, तक उन्हें हर आल में jury system खतम कर थी हुआने, इस केश को लेकर jury system खतम कर दी, अब हम jury system का ग्लोबल ओवर्विव लेते हैं तो कौनकों से देशों में जूरी सिस्टम है मैं देश के दुनिया के एक कोने से शुरू करता हूँ Canada में जूरी सिस्टम है America में जूरी सिस्टम है और बाकी Latin American सिस्टम में तहीं भी नहीं है Mexico अगरा जूरी सिस्टम है Canada, America उसके बाद Spain में जूरी सिस्टम है, Portugal में है Britain में है, France में है Germany में है Scandinavia के चारो देशों में है Norway, Sweden, Finland, Denmark Netherlands चारो देशों में है उसके बाद Italy में जूरी सिस्टम है और Russia में 90 दिस्टिक्ट है उसमें से कुछ 15 दिस्टिक्ट में जूरी सिस्टम है और बाकी में जूरी सिस्टम नहीं है अफरीका में जूरी सिस्टम नहीं है भारत में जूरी सिस्टम थी खतम कर दी गई और Australia में जूरी सिस्टम है New Zealand में जूरी सिस्टम है Japan में जूरी सिस्टम लाई गई 2010 की साथ से उन्होंने भी देखा कि ज़स्टम में बहुत प्रष्टाचार और बाई-बती चावाद चलता है जापन की सोसाइटी इस तर रखिये कि लोगों ने गालिया नहीं दी और नियाएदिशों में भी देखा कि लोग गालिया दे उससे पहले ही सुधर जा तो वहाँ जूरी सिस्टम आई लोगों ने मां में तो बिल्कुल विक जूरी सिस्टम है पर फिर भी उन्होंने क्यों जूरी सिस्टम लाई थोड़ी तो थोड़ी कि उन्होंने ने नेखा कि जूरी शरी के जो करप्शन का और नेपोडिजम का प्रोब्म है वो अनकंट्रोलेबल है दुनिया में आज तक कोई भी आदमी यह सॉलुशन नहीं दे पाया कि जज सिस्टम को कैसे ठीक किया जाए जज सिस्टम हैस तो बी एंड़ेड इट कैनाट बी मैंड़ेड वो यूटोपियन जज का जो कंसट है कि एक ऐसा इमांदार जज आएगा जो आपने रिष्टेदारों को फेवर नहीं करेगा आपने द सब्सक्राइब करना कि हजार में से मैजोरिटी यानि सांसों आट सों ना नौसों जज आएशा है यह यही तेश है जहां पर क्राइम कम है डवलोप्मेंट ज्यादा है करप्शन करना है कि मैंने आपको देश गिना फिर से गिना दों कैनेड़ा अमरीका इंग्लाइड, पोर्टुकल, फ्रांस, जर्मनी, इटली और चार लेटिन अमेरिकन काट्रिस, स्वीडन, नौर्वेज, फिनलाइड, डैन्मार और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड और जापन और चीन में धिरे-दिरे जुरी सिस्टम आ रही है होंग कॉंग में भी जु हमें Hong Kong छोडना पड़ेगा, अब इंडिया के इस करॉप्षिन जो है, उसमें उन्होंने Hong Kong का एक्जंपल दिया, कि Hong Kong में लोगपल आया, करॉप्षिन कम हो गया, वहां पे जुरी ने लोगों को जेल में भेजना शुरू किया, इसलिए वहां पे करॉप्षिन कम हो गया, और ऐसा निये की, लोगपल तो फिलिपीन्स में भी है, वहां क्यों करॉप्षिन कम नहीं हो रहा है, उपर से फिलिपीन्स में दो करॉप्षिन इंडिया से ज्यादा है, बहुत सारे देशों का लिच्ट देख लीजए, वहां पर लोगपल है, और आप साफ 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 जब गुंडे और पुलिस में वहां कोई फरक नहीं है और मेक्सिको से आप कार से शुरू कीजिए और जैसे ही बॉर्डर क्रास होगी दूसरी तरफ टेक्सास है तो वहां पर ऐस इस तरह के आपको कोई क्राइंच नी दिखेंगे क्यों कि बॉर्डर के आप कल्चर का मतलब होता है कंटिनिवटी चला आज चन्टीटी नहीं है लेकिन आज से तो साल पहले तो चमाने टैक्स नेक्सिको का हिस्सा था तो जहां पर जूरी सिस्टम आई वहां पर महने दो मैने में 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 गर्प्रूप्शन कम हो जाता है कुल्चर तो वही था जो डेड़ मैंने पहले था, कल्चर तो डेड़ दो मैंने में बदल नहीं सकता, तो ऐसा नहीं है, यह क्राइम और करॉप्शन का प्रोब्लम हो व्यवस्था पर डिपेंड करता है, यदि व्यवस्था इस तरह की है कि गुंडा है, वो आसानी से जज के नहीं है, जो छे साल चली उसमें किसी नहीं नहीं बोला था, उसको चेंज करने की ज़रूद भी नहीं है, और यदि जज बोलता है कि यह उनकांसिटूशन है, तो राइट तो डिकोल सुप्रेम कोट चीफ जज निकाल दो नहीं करें से उसको, ऐसे जज को लाओ कि जो जज जूरी सिस्टम का प्रपोजल दिया है, उसमें कुछ-कुछ केस में, मडर के केस में, बलातकर के केस में, छेडखानी के केस में, सक्षण आरेस्मेंट जो ओफिस वगरा में होता है, उस केस में जूरी को पावर दिया है कि वो नार्को टेस्ट ले सके, पबलिक में, यदि ये सूथ खोरी के से जो 10-10 % इंट्रेस्ट लेते हैं मैने के 10-10 % परसंट या है थे साल के यह साल का 100-120 % परसंट इंट्रेस्ट हो यह तो वह पुरा कैस ठ्रजक्शन होता है बने कि नर्पों टेस्ट लोν सूथ खोर का तो फटा खट निकले कि उसने एक दो नहीं स्वाँ 200 आदम्यों से इतना इसुत खोरी लेकर उनको एकडम कंगाल बना दिया और आत्मात्या के पॉंट पे पहुचा दिया और अकसर लोग आत्मात्या कर भी बैठते हैं तो ऐसे case में नार्कोटेस के द्वारा और सबुद ले सकते हैं और जज्ज के पास नार्कोटेस का पावर हो तो कितना मिस्कीज होता है कि हमारे याद नार्कोटेस लेना है या नहीं लेना जज्ज के पास जड़ डिसाइड करता है तो जड़ ने क्या डिसाइड किया सुब्रिंग कोड के जड़ ने कि जो आरोपी है एक्यूज्ट उसकी पर्मिशन के मिना नार्कोटेस्ट नहीं होगा यानि कि कसब जैसा आदमी आता है सोदोसों को उड़ा देता है तो भी उसकी पर्मिशन के मिना नार्कोटेस्ट नहीं हो सकता जो कसब का नार्कोटेस्ट हुआ वो ये जजमेंट आने के चार महीने पहले हुआ था वरना यदि ये जजमेंट चार महीने पहले आया था तो कसब का भी नार्कोटेस्ट नहीं होता यानि कसब हो या हसन अली हो या ए राजा हो यह जो एक्यूजद है उनके पर्मिशन के बिना नार्कोटेस नहीं लेना चाहिए ऐसे हमारे सुप्रिम कोड के जज कहते हैं तीन जज ने जजमेंट दिया था और जो एग्जिस्टिंग जज है सुप्रिम कोड के जज है वो भी पाउ है उनोंने इस जजमेंट के पासा है कापडया नहीं है तो इस जजमेंट को रिवर्स कर सकिया है तो यह है ज़े ब्रस्क rebels ot understood comment को रिवर्स कर सके व्रश लोग ऐसा काएंगे कि यहां मेरा नर्को टेस्क लोग तो मैंने जो प्रोसीजर प्रोस कि उसमें नर्को टेस्ट पर मैजोरिटी अप्रूवल है और दुसरा नर्को टेस्क पर जूरी है अब आएगा अक्सर मुझे कानून के विद्यार्थी मिलते हैं पॉलिटिकल सा चलाएं Mayया टेकसास में है कालिफोोनिया में है कुछ धसे क्राच हुम है राइक टो एकल-डिस्टिक ज़ज वहां प्रेक्टिकल решил में है तो पहले मेरे सामने देखते हैं तो इबात टौम को बता ही नहीं है हमारे पाथयपुस्तक लिखने वाले वह हैं वो ढूरोचा के बदमास से कम नहीं होते हैं मैं उसे textbook mafia बोलता हूं, पाथयपुस्तक लिखने वाला जो दुद्धी जीरी होता है वो क्या सोता है कि इधी मैं ने पाथय पुस्तक में तो मुझे टैस्बूक की पैडल में से मिनिस्टर निकाल देगा। और दूसरा, जो उसको ग्रांट मिलती हैं, अधिवत तर आप टैस्बूक लिखने वाले देखो ना तो किसी ना किसी एंजियों से जुड़े होंगे उसको अमीरों से ग्रांट मिलती है तो मैं टेक्सबुक में यह बात लिखूंगा राइट टू रिकॉल आई कोट चीफ ज़ज, राइट टू रिकॉल डिस्टिट ज़ज या तो जूरी सिस्टम तो वो ग्रांट भी मेरी बंद करने के तो उस आदमी को टेक्सबुक ऐसी लिखनी होती है ताकि अमीरों से या तो जो मिनिस्टर वगरा है उसके एमिकेबल रिलेशन हुचे है उसका सबंद अच्छा बना रहा है इसलिए भारत की एक भी कानून की टेक्स बूक में या पॉलिटिकल साइस की टेक्स बूक में या बश में आपको जूरी सिस्टम या राइट तृली कल जज के बार में इन्फोर्मेशन नहीं बलइगी जो कुपुद्धी जी भी है, युनिवसिटी के पॉलिटिकल साइस के प्रोफेसर, पॉलिटिकल साइस डिपार्टमेंट के, होडी वगेरा, वो चाहते ही नहीं है कि विद्यार्थियों तक यह माहिती ही चाहे। मैं यहां तक उन्हें का कि आप बोलते हैं कि यह चीज बक्वास है, तो लिखो testbook में कि अमरिका में जूरी सिस्टम है, और लिखो कि जूरी सिस्टम है, और लिखो कि जूरी सिस्टम है। गलत है जूरी से, आपको अपना ओपिनियन रखना होता है। और यह इन्फरमेशन शप्रेस्ट कर रहे हो। कि विधियार्जों गता क्या इंफरमेशन ही नहीं जानी चाहिए कि अमरिका में जूरी सिस्टम है। यह पर आपको चाहिए कि एक जज के चढ़ बैठा हम सव करोड आजमियों के बास होता कोण है। जितने चाहे उतने डंडे मारे और हां में हां मिलाता जाए तो जूरी सिस्टम, राइट टू रिकॉल ये कर्सेप्ट उनको अपील करते हैं इसलिए उनको इंफर्मेशन ही नादा जाए इसलिए पाथे पुस्तक लिखने वाले जो कुपती जीवे उसे स्कूल में या उसके कॉलेजों के पाथे पुस्तक में लिखते ही नहीं है दूसरा जो टीवी चैनल वगेरा है वो तो आप जानते हैं Every News is a Paid News, Every Editorial is a Paid Editorial, Every Columnist is a Paid Columnist तो जो कॉलम लिखने वाले भी गुद्धी जीवी है फिर वो अरुन शोरी हो या तो अंकलेश्वरी है जितने भी कॉलमिस्त है वो भी पुब्लिक को Right to Recall Judge जो अमरीका में है या दूसरे दिशों में है और जूरी सिस्टम के बारे में को करिये देनी शुरू की तो अमीर आदमी जो उसके कॉलम के को सबसिदाइस कर रहा है वो बंद करा देगा यह कॉलम का इकॉनमिक्स क्या होता है कि मानलो मुझे अखबार में कॉलम चाहिए तो अखबार का मालिक बोलता है कि इतना कॉलम है वो छाप दूंगा पर बदले में तो मुझे इतनी अड़ड़ाइस्मेंट लाके दे तो या तो मुझे इतनी अड़ड़ाइस्मेंट लाके देनी पड़ेगी या तो मेरा कोई इं परफ्चा है इसका कॉलम तुम कल से शुरू कर दो तो ये कॉलम का इकोनमिक्स होता है वाई एक कॉलम मिजब पेड कॉलम कि वो कॉलमिस्ट का यदी कोई इन्डस्ट्री में गॉडफादर या का नहीं है तो उसका कॉलम में वो बंध हो जाएगा तो इसको अपने गॉडफा वो उनकी सत्ता में कटवती लाती है, बुरी सत्ता में ने, उनको गलत काम करने होते हैं, तो जूरी उनके राश्ते में रोडे अटका सकती है। इसलिए वो जो कॉलमिस्त अखबार में वो भी कभी जूरी सिस्टम के पारे में लेखे दें। मैं पिछले 12 सालों से जूरी सिस्टम का परचार करता हूँ, तो अधिकतर highly literate लोग जो की अखबार का पूरा कॉलम पढ़ते हैं, कितावे पढ़ते हैं, बुक्स पढ़ते हैं, बुक्स मतलब जो एमिनन्ट इंटेलेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट बुक्स पढ़ते हैं, बुक्स पर दे शी किताब आपको अभी बी क कानूर की किताब ले लो, कोई भी वकिल से बात करो, या तो कोई ज़से वाद कानून की किताब जिसने पढ़ी हो लिखी हो या तो उसके टच में आता हो उसे पूछे कि आपकी किताब में कभी भी जुरी सिस्टम के बार में आपने पढ़ा अमेरिका पॉलिटिकल साइंस वाले को पुछी ओ कि आपने राइट तू रिकॉल जज अमरिका में हैं उसके बारे में डिटेल में पढ़ा बीए पॉलिटिकल साइंस वाले को तो कुछ भी नहीं पता यहां तक कि उनको एक कंपेरिटीव गवर्मेंट का सब्जेक्ट होता है कंपेरिटीवेजिक्स ख्बूसि अलग अलग देशों की गवर्मेंट को कंपेर किया जाए。 तो जब अमेरिका और इंडिया की गवर्मेंट का कंपेरिशन आता है तो उसमें जूरी सिस्टम नहीं होती उसमें राइट टूरी कॉली होता बस ये प्रेसिडेंशल सिस्टम है यहां पर प्राइम नेसर ने बस बात खता है एक ही पॉइंट पर लोग बात खतेम करते हैं कि यहां पर पार्लामेंटरी सिस्टम है अमरीका में फैसे फटाल अब जाउट सिस्टम से कैसे आगा की मानलो मैं ज़ाज्मेंट हो और मुझे बोला ज़ेक्टT देना है तो मैंने अपने दिश्टेधार वकिलों के फेवर में जज्ज्मेंट देने शुरू partir गरके बाद एक गरदे को अब मेरे रिष्टेदार कौं होगे भई मैं बनिया हूं तो दो चार आ लगद ब्रहमन पर डेला जायए तो सोसाइटी में क्या करिंदि कुछ मिनिस्टर हो जज कॉंच थे इंपोटीग में है कि यारों दोस्तों को फेवर करता है अपने दोस्तों को और इसके दोस्तों में अधिक तर उसके कास्ट के होना स्वाभाविग है और इससे society में caste का conception करिया बत होता है और पूरी society में casteism का perception आने की वज़ा से एक आम upper caste के आदमी और आम lower caste के आदमी भी दुश्मनी हो जाती है तो यह nepotism है जो casteism के perception को मजबूत बनाता है और nepotism कैसे खदम किया जाए अदालत के अंदर जो है एक तो recruitment by return exam only recruitment by return exam only यानि का interview होना ही नहीं चाहिए और यह jury system अब दूसरे जो political party है या group है उनका right to recall या jury system के बारे में क्या मानना है जैसे BJP है, Congress है, CPM है आजादी बचाओ अंदोलन में एक राजीर दिश्चित जी राजीर दिश्चित के सीवा सारे सरसे पाऊ था हमेशा right to recall के विरोधी रहे RSS फिर ये Congress, CPM, Mayawati, समाजवाधी दल ये सब जूरी प्रथा के विरोधी हैं और right to recall के विरोधी है सब, एक से बढ़कर एक वो अपने कारिया करताओं को आदेश देदे हैं कि right to recall का प्रचार बंद करो jury system का प्रचार बंद करो अब अक्सर ये बात कही आती है कि अच्छे आद्मि लाओ जो पुराने जमाने में सत्य युग में हुआ करते थे या द्वापर युग में हुआ करते थे तो ऐसा कुछ नहीं है अच्छे आद्मि है system का important होता है इसमें मैं आपको ये Supreme Court of Hastinapur का case तुनाओ Supreme Court of Hastinapur में उस समय Chief Justice थे Justice दृतराष्टरा और डेपोडिशन उस समय भी था Judiciary में कि उनका लड़का एक Crown Chief Justice था मतलब कि उनके मरने के बाद Crown Chief Justice दूर्य अदर तो भई Supreme Court होता है देश के काम के लिए वहाँ उन्होंने जुवे खेलना शुरू कर दिया जुवा खेलना है तो Club में जाके खेलो Supreme Court में खेलते हो Supreme Court हो Hastinapur में है वहाँ जुवा खेलना शुरू कर दिया और Justice दूर्योदन और उसके सामने दूसरे राजय के Justice युदिश्टिय जुवा खेल रहे थे और बाकी जब दूर्वपदी की वहाँ पर पब्लिक में जो छेड़खा नहीं हुई तो आप देखिए उस समय Professor Dr. Dronacharya Supreme Court में महजूद थे उन्होंने Justice दूर्योदन को सपोर्ट किया विरोध नहीं किया आप मावारत पढ़ लिए Professor Dr. Vedvyas में जो मावारत लिखी आप पढ़ लिए Professor Dr. Dronacharya ने कोई विरोध नहीं किया कुछ नहीं तो कम से कम वो Resignation की धंकी तो दे सकते थे कि बहिए मैं उनके पास हथ्यार भी थे मारपिटाई की धंकी भी दे सकते थे सारे अथ्यारों को ज्यान था ब्रह्मास्तर से लेके छोटे मटे तीर से लेके ब्रह्मास्तर सारे वो दुरियोधन को मारपिटाई की धंकी भी दे सकते हैं कि पोई तुरुपती को छोड़ दो वरना में ब्रह्मास्तर चला दूँगा अपर प्रोफेसर डुक्टर दुरुणाचारिय देखते रहे उन्होंने दुरियोधन को इंडिरेक्ली सपोर्ट दिया जस्टिस धृत्राष्टर ने भी अंदर से सपोर्ट किया कोई विरोध नहीं किया जस्टिस भिष्मा भी सुप्रेम कोड में मौझूद थे उन्होंने भी जस्टिस दूरियोधन को कोई विरोध नहीं किया और वो को सारे बुद्धी जी वी उस समय जो वहां पे थे उन्होंने क्या रेखा कि भी द्रौपदी अब तो आम नागरिक है क्योंकि वो दासी बन चुकी थी मतलब गुजराती में बोले तो टूटी गए ली पार्टी कि आप पहले वो अमीर घराने से थी लेकिन वो सब रात पढ़ हार चुके थे अब अब इस आम नागरिका में क्यों साइड लेना यानि मेरा पॉइंट के आया कि जब न्यायदी श्यदी जस्टिस दुर्योधन या तो जस्टिस दुरुदराष्टा या कोई भी जज़ जब किसी आम आदमी की छेड़का नहीं करेगा उसको लूटे का या दबन करेगा तो जितने भी पुद्धी जीवी है वो जस्टिस क यानि मेरा पूर युनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ते जितने भी बुद्धी जीवी होते हैं आप एको कहीं न कहीं गवर्मेंट की पोजिशन से प्राइवेट पोजिशन से जुड़े होते हैं उन्होंने जो एकलवय का अंगुठा कटवाया उसमें दलित यानि वह माइनर था और माबाब को बुलाए भीना उसने यह किया तो चाइल अट्रोशिटी का केस भी हो सकता था तो प्रोफेसर डॉक्टर द्रोणाचारी अटर गे कि यदि मैंने जसिस दूर्यदन का विरोध किया और जसिस दूर्यदन ने वह एकलवय की फाइल खोल द तो बेकार में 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 को दस सल की जल्की से जाओ सकती है इसलिए सारे बुद्धी जीवी होते हैं वो हमेशा बड़े आदनों की साइड लेते हैं वो कोई आमनागरिक के लिए नहीं आता और वो सुप्रिम कोड के सुप्रिम कोड़ अवस्तिनापूर में जो यह छेड़ख गर्णालिस्ट ओ या गवर्मेंट का आदमी हो एक-दो परसंट अच्छे होंगे वह नहीं माना गरता है एक-दो परसंट में भी अच्छे होते हैं पर दो-तीन परसंट लिमिट हो गई एक भी बुद्धी जीवी तुमें यह अदालत सुदारने के काम में नहीं आएगा ज अब जुड़ी शरी का जो वर्तमान जुड़ी शरी का रवईया क्या है कि कोई आदमी जुड़ी शरी के ब्रष्टाचार के बारे में बोलता है तो उसे कितना परेशान किया जाता है एक रिटारड आर्मी ओफिसर था है उसने पुरे हिंदूस्तान में अलग-अलग राज तो जुडी शरी उसमें दुसरे नंबर पर आयी तो मैं तो बोलता हूँ जो मूर्ती पुजक है दो जो न्याय मुर्ती को बहुतिजें को बहुत करने वाले बुदुरी यह पर दूसरे नंबर पर जुड़ी शरीय आती है तो वो आर्मी ओफिसर दिल्ली में है जम्मु कश्मिर के ओट ने कंटेंट का नोटीस निकाला मनलेको यह साब साब दिखता है मोटिव एफफ दे जज्ज क्यों स आदमी को nostro को पर्रेशन कर ला है उसादमी क्रिमिनल तो है नहीं वह वहन्मडी मैं है वह जम्मु कश्मिर गया नहीं है जमीं कश्मिर को सरवे ले प्रताडीत करती है कि बही चुप रहतू खबरदार जो ने जूरी शरी के करफशनिया नेपोडिजम के बारे में कुछ बोला अब जो बाकी मैंने आपको बता है जूरी सिस्टेम के बारे में कुछ और छोटे पॉइंट है कि कोट का इंफ्रस्ट्रक्चर सुधाने के लिए वैल्टेक्स जरू दिये ताथी कोट के पास पैसा आए फिर एक लाख अदालतों की जरूत है अभी हिंदुस्तान में कुछ अठारा आजार जितने अदालत है और तीन करोड़ केस है यदि तीन करोड़ केस को तीन साल में न में एक लाख अदालत चाहिए और एक लाख अदालत के लिए इतना स्टाफ चाहिए और उतना मतब सामन्स बेजने के लिए पहुँचने में एक साल निकल जाता है। बहुत सारे अदालत में ऐसे ऐसे केसे जो कि एक साल दो साल तक पड़े हुएं और आदमी को अभी तक समस नहीं बेज पाए। उसका कानण जज का प्रष्टा चारो पुलिस का प्रष्टा चारो जो बोग पर वह प्राप्लेम है वह यह इलर्ड की समन्स इमेल से बेजे जाये उस प्रकर मिवास्ता से कम हो सकती है दूसरा जो मेरा सजेशन है जो सारे कुबुद्धी जीवियों को करण देता है वो है कि कानुन का विशय फिफथ क्लास से पढ़ाना चाहिए कि जबीभी माबाप पेड़ हो ओले 6th класс एक 6th class माबबाप पेड़र को मेरे लड़के को 1st standard से कानून सिखाओ जा या 5th standard से कानून सिखाना चाहिए कि सारे बुद्धी जीवी या कुपुती जीवी इसके विरोधिये कि ने आम नागरिक को कानून के बारे में को जानका रही नहीं देनी पड़ेगी खुटी वकील चाहिए कोड चलाने के लिए इस तो देनी पड़ेगी तो यह कानून सिखा और लेकिन वो 12th के लड़कों को कमीना आगमी मांता हो रविंद्रानाथ टागवर जो जन्मन गन है वो उसने नोबल प्रैस चाहिए था इसले उसने सैंशा की तारीफ में लिखा कि तुम हमारे बगवान हो तुमारी वज़ा से हिंडुस्तान उठके तुमारा अशिरवाद मंगता है वगेरा उसने गाना लि कि कम से कम गणिट सिखाओ कम से कम एंजिनेरिक को कि और हथ्यार चलाने का सि ठीडेना ही नहीं चाहिए आर कानून का सिर्षन गी नहीं देना चाहिए कि उनको पता नहीं चलना चाहिए कि IPC क्या होता है, bail किसे कैते हैं, judge क्या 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 काय परक है ? Police के क्या power होते है.. ये कोई भी जानकारी आहम ना करिक तग नहीं होनी चाहिए और मेरा सजेशन है कि कानून का एजूकेशन फिफ स्टंडर से होना चाहिए और जितने आप MP से मिलोगे तो जो MP ऑपोजिशन में है वो लो एजूकेशन को सपोर्ट करते हैं लेकिन वो जब पावर में थे तब उन्हें ये कुछ नहीं किया जा से कि मैंने अंदाबाद में सुपरमने स्वामी की स्पीश सुनी तो उन्हें बोला था कि कानून का एजूकेशन स्कूल से शुरू होना चाहिए अब जूरी सिस्टम आने से स्वादेशी का फाइदा होगा ये बात कुछ विरोधासपत लगती है कि जो स्वादेशी में मानने वाले संगठन है ये स्वादेशी चात्रान मंच ये आजादी बचाव अंदोलन इसमें दिक्षिद जी राइट टू रिकॉल के समर्थत थे और जूरी प्रथा का भी वो समर्थन करते थे लेकिन बाकी सब लोग जूरी प्रथा का विरोध करते हैं और जूरी प्रथा आने से कैसे स्वादेशी को फाइदा होगा कि जूरी देखेगी कि भई ये लोकल आदमी और ये विदेशी कंपनी है और कोई भी हिंदुस्तानी आदमी देखे का कि ये लोकल कंपनी है जिससे एंप्लोइमेंट मिल रही है देश का पैसा देश में रह रही है तो जहां तब यदि उसके सामने गलत केस डाले गया है स्वादेशी कंपनी के सामने तो उसकेस को खारिज कर देगी ऑफिसर को फाइ तो स्वादेशी अंदोलन में ये बहुत महत्वकी भूमी का निवा सकती है इसी तरह से जो टैक्स ऑफोरिटी के हैरेस्मेंट है वेट डिपार्टमेंट है सेस्टेक्स डिपार्टमेंट इंकम टैक्स एक्साइज वो जूरी सिस्टम आने के बाद खतम हो जाएगा कि जूरी देखेंगी कि भई ये आदमी चोटा मोड़ा कारखाना चला रहा है एक्साइज वालों ने आके कारखाना बंद करा जिया केस तो किया इस ते उपर केस देखा उन्होंने वह चेस तो कुछ नहीं है यादमी तो एक्दम हिमानदार है अब जूरी सोचे जी कि अब हमने इस आदमी की मदद नहीं की तो क्या होगा यादमी फैक्ट्री बंद कर यह चला जाएंगा दूसरा चला थीसरा चला जाएंगा तो यूवकों को एंप्लोइमेंट कहन देखा यदि यूवकों कॉसा थाएंगे तो घरी हो जाएंगे गुण्डागर्दी पर आजाएंगे इसलिए जो जूरी होती है वह हमेशा एक उद्यमी व्यक्ति को अधर की लेकिन गवर्मेंट का ऑफीसर का अपरोच अलग होता है गवर्मेंट आपशीसर अपरोच अलग होता है एक तो इसको पैसा उगलवाना है, दूसरा कि कभी-कभी जो बड़े उधियोग पती होती है, मुल्टीनेशनल कंपनिया होगे रहा है, वो अफसरों को रिश्वत देती है कि जाओ तुम छोटे उधियोग फैक्ट्री वालों को परेशान करो, ताकि वो अपनी फैक्ट्रीय बंद कर दे, ताकि हमारा दंदा बड़े, तो वो बिलकुल बंद हो जाएगा, जब जूरी को पता लगेगा कि यह अपसर तो बड़ी कमणियों की इसारे पर काम कर रहा है, और दिख तो जाया गई, रवये से बाट ठीक लगेगी कि यह कानून मुल्टी नेशनल कमणी में क्यों नहीं लगाया, जो इस चोटे आदमी पर कानून की एक के बाद एक सारी कलमें लगा रहा है, तो रवये से पता लग जाएगा, तो जूरी ऐसे समको डंड करेगी, या तो नौकरी से निकाल देगी, तो अपने चोटे उद्योगपतियों क सेल्स टेक्स इंस्पेक्टर, एक्साइज इंस्पेक्टर कस्टम, फिर प्रोविडर्ट फंड, लेबर, ये सारा इंस्पेक्टर आजएगा, जूरी से चमाने से खतम हो जाएगा, और इससे देश में उद्योग बढ़ेंगे और विकास होगा, तो ये सारे मैंने आपको ब दीजेए ये से पुछी है कि मुझे एक पेट, दो पेट, दीन पेट का सॉलुइशन दो, कि किस तरह से सुप्रीम कोड का नेपोडिसम बंद हो सकता है, तो वो तुरन टॉपिक चेंज करते हैं, एक तो पहले न्यायदिशो का ब्रष्टाचार वो बोलेंगे न्यायतनत्र की कमिया, पर मैंने नायतनत्र की कमिया की लाने को नहीं बोला, मैंने बोला कि जुडिशरी जल साप के ब्रष्टाजार का उपाईदो, उनके नेपोडिशम का उपाईदो, तो वो तुरन टॉपिक बदल लेगे कि नहीं, इस टॉपिक पर बहसी नहीं होने चाहिए, तो बुद्धी जीओ के ये प्रोब्लम सौल करने में इंटरेस्टी नहीं है, मादमियों को करना पड़े गया, प्रोब्लम कैसे, गैजएट में अचे कानून चंपवा के, कौन से कानून, तो कौन से कानून में आपको जो कानून थीक लगे, मैं जो सजेशन देता हूं, व रहे, district public prosecutor, जुरी system, supreme court, high court और lower court, तिनों में, पुरी lower court से लेकिए supreme court हर जगा jury system होनी चाहिए, कही Townर, labor charge, कल्सों के जो सफ़ीक आपको जाहिए, और वेल टैक्स, जमीन पे, ताकी पैसा मिल सके, अदालत एक ऑुरहतцо और उसके बाद फिफ्ट स्टांडर से कानून का एजुकेशन डालना, जितने भी अदालत में अधिकारी काम करते हैं, न्याय देश, गवर्मेंट अफिसर सब के पास जो वेल्थ है, वो इंटरनेट पे रखने, कौन से जज के पास कितनी वेल्थ है, उनके रिलेटिव के पा पे जमीन नहीं रखते हैं, वो ट्रस्ट कना लेते हैं, अब ट्रस्ट के नाम पे 10-20-1000 करोड की जमीन पी हो सकती है, जैसे कि अद्वानी है, जिनने में अलुमिनियू पूरुष बोलता हूं, अपने आगको वो लौ पूरुष बोलते हैं, लेकिन ये बंगलादेशी गु संपत्य है, ठीक है, सही संपत्य है, उनके पास एक घर था, लिया था, उनने पचीस-तीस लाग में, आज उसकी मार्केट वेल्यू एक लाग के करोड होगी, तो वो कोई ब्रष्टा जा रहा हैं, जैस नहीं हो, मार्केट वेल्यू बढ़ दी तो बढ़ दी, तो उनने बोल कि मेरे पास पांच करोर की प्रोपर्टी और ट्रस्ट का नाम उनने लिखाई नहीं है, कानूनी लिखने की जरुवत भी नहीं ही, पर जितने भी यह जज है, MPA, MLA है, Government, Mahias है, और उनके रिलेटिव के पास जो ट्रस्ट है, उनके ट्रस्ट और उनके रिलेटिव के ट्रस् समीन है, कितनी प्रोपर्टी है, वो भी वेबसाइट पर आने चालिये, और सिटीजन को इन्वाल किया जाए लोकी प्रोसेस में, तो जूरी सिस्टम तो है, कि जूरी समन्स आते हैं, तो आत्मी को जाना पड़ता है, प्लस प्रोसीकुशन समन्स जो मैं बोलता हूं, कि नागरिक को समन्स बेजे जाएंगे, कि आपको कोट में एटेंड करना पड़ेगा ये ट्रायल, वहां पे गवाया, वो ना विटनेस है, ना एक्यूस्ट है, ना विक्टिम है, पर आपको कोट का ट्रायल एटेंड करना पड़ेगा, ताकि नागरिक है, वो अदालतों के प्रती उसका डर खतम हो, उसका परीचाई बढ़े आदालतों से, तो अपलसरी एटेंड इन दे कोट ट्रायल इस तरह से, कि हर एक नागरिक को साल में कम से कम छे दिन कोट का ट्रायल एटेंड करना पड़ेगा, इसमें यदि वो बीजी है तो चलो दूसरे दिन आए, उसम साल में कम से कम पांचे दिन उसे कोट के ट्रायल एटेंड करने पड़ेंगे, कोट का चीज उसको समधने की कोशिए और अधिक तर लोग को इसमें रूची भी लेंगे, क्योंकि हरेक आदमी को पता है कि किसमत का कोई वरोसा नहीं कब उसको कोट के चकर काटने पड़े, त कर दो कि अधिक लिए कुछ समय हो और भारत की अदालत होदार में में उन नहीं कोई दिल्चापी नहीं दिखाई और क काफी लोगों ने पुछा उनको मैरा उनको डार्यक कॉंछा था कुछा कि को अपके नेता है को कुछ आपके तुछ देसके है कि जिए से नपर्म कोट क और दूसरे कि मैं लोगपाल के नाम पर आंशन पर पैठाँ का, मैं आंशन पर पैठाँ का, तो मैं बेहिए पीड़ कठा करके मेरी जाय जाय कर देंगे, कि अदाला सुधाने के लिए उम कोई बेज़ाइड नोडिफिकेशन और नहीं देंगे, तो इसलिए हम कारिया करता जाएगी, उसकी नफरत बढ़ती जाएगी, देश के प्रती उसकी उसका स्ने, प्राय प्राय जो भी को कम होता जाएगा, फिर हम कहेंगे कि राष्ट्रियादा कम हो गई लेकिन यदि अदालते, यादि राष्ट्रा का महत्वा पुण ही साबकूरी सदालत, यदि वो जैसे अमरीका है, तो वहां के लोग काफी पैट्रियोटिक है, जापान, तो वहां के लोग काफी पैट्रियोटिक है, क्यों कि उनको परेशान करता है, बुंडा या सक्कार यदिकारी, तो अदालत उसकी मदद करते है, पुलिस उसकी मदद करती है, तो उनमें पैट्रियो आटने पोचास प्टन पन्हामात